नमस्कार किसान भैयू, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूटूब प्लेटफॉम राजस्थान मौसम में बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में जिसमें बताएंगे आगा में 24 गंटों के अंदर राजस्थान के सेतर में कैसे रहेगा मौसम कहा का पर बारे सु जरूरे कर लेजेगा किसान भाई आज राजस्तान में बारिस का ग्राफ है वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा और कई सारे चिलों में अच्छे खासी बारिस होने की संभाव नाइब बन रही है तो उनके बारे में विविस्तार्श बताया जाएगा बस आप से निवे दिन वीडियो को लाइक कर देजेगा और अपना और अपने जिले का नामे वीडियो के कमेंट बोक्स में जरूर लेकिएगा सबसे पहले रेखिए अभी की लाइव से टलाइट तस्वीर जब हम सुबह 6 बजए इस वीडियो को बना रहे है तो आप देख सकते हैं राजस्तान के कुछ जोदपूर शंबाग से लेकि अजमेर शंबाग के कुछ उतरी भाग है, इसके साथ ही कुछ जैपूर शंबाग और विकानिर शंबाग के दक्सिनी और दक्सिनी पूर भी भाग है, यहाँ पे बादलो की घनी आवाज़ाई बने वुई हैं, इसके साथ ह हलकिश्य मद्यम बुन्दा माती जैसे इस्तती भी बने हुई हैं कुछ रजस्तानों पर बारिस की गतिविद्या भी चालू है। शामिल इसके साथ ही पालेई और सिर्वेई के बागों में हैं आज भारी बारिस की संभावना रहेगी और यहां पर एक सर्कूलेशन है उद्यपूर शंभा के उपर बना हुआ है तो उसका प्रभाव आज जरूर देखने को मिलेगा और इसके प्रभाव से आज कही सारे जिलो में अच्छी खासी बारिस वनी की संभावनाई रहेगी इसके साथी भीलवाड़ा अजमेर कुछ जैपूर शीकर जुन जुन साथी यह वाला जो बेल्ड है यहां पर आज तेज भारी बारिस देखने को मिलने वाली है इसके साथी जो पूरवी राज्तानी के जैपूर और भरतपूर संभाग के बाग है जिसमें अलवार जैपूर दोसा बरतपूर धोलपूर करोले शुए मादेपूर टोंक साथी इंजिलो में भी आज अच्छी खासी बारिस वो देखने को मिलने वाली है कई सारे इस्तानों पे तेज भारी बारी जैसे कतिविदिया भी देखने को मिल सकती हैं जिसमें अमाका सर्ष लेकि धोरी मना और चोटन के हाज पर शेहर के असपर के शेतर हैं यहां पे सुगे सुभे ही जो मौस में आक्लन बन रहा है उसके साब से आज यहांपर कहीं सारे इस्तानों पे भारी बारी इसके आसपस के शित्र हैं याँ पे भारी बारी जैसी कतिविद्या आज देखने को मिलने वाली हैं वही जालोर शहर और इसके आसपस के शित्र हैं याँ पे भारी बारी जैसी कतिविद्या देखने को मिलने वाली हैं वही साचोर चितलवाना बागोडा और शायला के आसपस गर्मी बहुत जादा रहेगी जैसे जैसे दिनागे बटेगा व्यसे व्यसे उमस बढ़ते जाएगी और फिर उसके बाद में बुंदा बांदी का दोर है वो आज जालोर में चालू होने की समभावनाई बंद रहे हैं सुबहे के 10-11 बजे से वही बात करते हैं शिरुई की तो शिरुई के भी लगबग समस्त भागों पे आज तेज मुशलाधार बारिश की समभावना रहेगी वही पच्छी मी राज़तान के सबसे बड़े बांद जवाई बांद में भी आज भारी जल आवक की समभावनाई बन रहे हैं वैसे कल भी यहां पे जवाई बांद के जो आसपास के एरिये हैं यहां पे अच्छी खासी बारिश देखने को मिली थी तो कल से ही जवाई बांद की जल आवक में हैं और ज़्यादा बडूतरी देखने को मिल रहे हैं और आज भी यहां पे भारी जल आवक जैसी इस्तती बनी रहेगी बात करते हैं विकानेर शंबागी जिसमें विकानेर गंगानेगर हनमानगर चूरू साथ यू इनजिलो की बात करते हैं इनजिलो में भी आज कही सारे इस्तानों पे खंड बारिस की संबावना रहेगी कुछ गंगानेगर और कुछ हनमानगर चूरू के बागए यहां पे भा बारी बारी जाजी गतिविद्या देखने को मिलने वाली है वही जैसलमेर के भी कुछ उत्री और उत्री पूर्वी भाग है दक्सिनी और दक्सिनी पूर्वी भाग है यहने जोदपूर और विकानेर और कुछ बाड़ मेर से सटो हुए यह वाले बाग है यहां पर आज बार शिरोई और जालोर के बाग रहेंगे यहां पे भारी और कुछ इस्थानों पे भारी से थी भारी बारिस के संभावनाई आज बन रही है वही कोटा संभाग में भी आज भारी बारिस के संभावनाई बन रही है नागोर और अजमेर के भागों में भी हलकिश्य मद्यम्त जा करीजे का नमस्कार जेहिंद